नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, प्रेगनेंसी में कभी न करें इस चीज़ का सेवन, शिशु होगा खतरे में। जी हाँ, आइए जानते हैं ये टॉपिक आज आप सभी के लिए हम लेकर के आए हैं, जो कि बेहद ही लाभकारी साबित होगा आप सभी के लिए। गर्भवती होने पर एक महिला अन्य महिलाओं की तुलना में कई मायनों में अलग हो जाती है। अपने और शिशु के बेहतर स्वास्थ्य के लिए गर्भवती को अपने लाइफ स्टाइल के साथ साथ अपने खान पान पर भी विशेष ध्यान रखना होता है। गर्भवती महिला को और उसके होने वाले शिशु को पर्याप्त मात्रा में विटामिन्स और मिनरल्स की ज़रूरत होती है। प्रेगनेंसी में महिलाओं को काफ़ी कुछ खाने का मन करता है, जिससे वज़न बढ़ना लाजमी है। ऐसे समय में वज़न बढ़ाने वाली चीज़ों को खाने की अपेक्षा शरीर को पोषण मिलने वाली चीज़ें खानी चाहिए। फल, हरी सब्जियां, दूध इत्यादि शरीर को अंदर से मजबूत बनाने के साथ आपकी त्वचा के लिए भी काफ़ी लाभकारी साबित होते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बता रहे हैं जिन्हें अपनाकर आप अपने खान पान को बेहतर कर सकते हैं, जिससे आपका शिशु भी अच्छा होगा। जी हाँ, सुबह के समय चार पाँच भीगे हुए बादाम खाएं। नाश्ते के समय फल और ग्रीन टी लें। ग्रीन टी में निकोटीन कम होता है, इससे भूख खुलकर लगती है। इसके अलावा जूस भी आप पी सकती हैं। नाश्ते के समय बाद हरी सब्जी आप मिला करके बनाई गई दलिया या पोहा भी ले सकती हैं। लंच में चोकर वाली रोटी या मिस्सी रोटी के साथ दाल, रेशेदार सब्जी और एक पत्ते वाली सब्जी ले सकती हैं। लंच करने के कुछ देर बाद फल खा सकती हैं। शाम के समय सूप पीना चाहिए, इससे रात में भूख खुलकर लगती है। ड्राई फ्रूट्स भी खा सकती हैं आप। डिनर में रोटी, दाल, रेशेदार सब्जी और हरी सब्जी ले सकती हैं। आप चाहें तो चावल भी खा सकती हैं। रात में सोने से पहले एक गिलास गुनगुना दूध पी लेना चाहिए, इससे भी लाभ होता है। यह स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद रहता है। दिन में अगर अधिक भूख लगती है और कुछ खाने का मन करता है तो ताज़े फल, सलाद और उबली हुई सब्जियां ले सकती हैं। पनीर, अंकुरित अनाज, सोयाबीन आप ले सकती हैं। दिन में पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। जूस पीने के बजाय साबुत फल खाएं, कारण रेशेदार फल शरीर के लिए ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। जी हाँ, पैरों की सफाई बहुत ज़रूरी है। गर्भावस्था के दौरान पैरों की सफाई ज़रूरी है, इसीलिए आप थोड़े-थोड़े दिन के अंतराल पर पेडिक्योर करा सकती हैं। पेडिक्योर से आपके पैरों की अच्छी मसाज होती है, जिससे पैरों की थकान दूर होती है। इसी तरह आप अपने हाथों के लिए मैनिक्योर करा सकती हैं, इससे हाथों की सफाई के साथ ही एक अच्छी मसाज भी हो सकती है। सनस्क्रीन लोशन, जी हाँ, गर्भावस्था के दौरान सनस्क्रीन लोशन का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इन दिनों त्वचा बेहद संवेदनशील हो जाती है, जिसे सूर्य की घातक अल्ट्रावायलेट किरणें रूखा और बेजान बना देती हैं, जिसके कारण त्वचा पर झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। स्क्रब और क्लींजर, जी हाँ, गर्भावस्था के दौरान त्वचा काफ़ी तैलीय हो जाती है, इसीलिए इन दिनों में त्वचा की साफ सफाई पर विशेष ध्यान दें। सफाई ठीक ढंग से नहीं करने पर त्वचा के रोम छिद्र बंद हो जाते हैं। त्वचा की साफ सफाई के लिए नियमित रूप से क्लींजर एवं मुलायम स्क्रब का इस्तेमाल करना चाहिए। बालों की देखभाल, इस अवस्था में हार्मोन्स के बदलाव के कारण आपके बाल सुंदर दिखने लगते हैं। आम दिनों की अपेक्षा प्रेगनेंसी में आपके बाल ज़्यादा मजबूत एवं मोटे लगते हैं। तो ऐसे समय में आप अपने बालों में नए नए हेयर स्टाइल कर सकती हैं जो आप पर अच्छा लगे। इसके अलावा नया हेयर कट भी आप करवा सकती हैं। खूब पानी पिएं। गर्भावस्था में बार बार पानी पीने से आपकी त्वचा खिली खिली रहती है, साथ ही आप और आपके बच्चे दोनों को ही पोषण मिलता है। ध्यान रहे, इस हालत में आपको अपने और अपने बच्चे दोनों के लिए पानी पीना ज़रूरी हो जाता है, इसीलिए पानी भरपूर मात्रा में हमेशा पीना चाहिए। भरपूर नींद भी है बेहद ज़रूरी। गर्भावस्था में आपको ज़्यादा से ज़्यादा आराम करना चाहिए, क्योंकि इस अवस्था में आपको आराम की ज़्यादा ज़रूरत होती है। आराम करने से आप खुद में ताजगी महसूस करती हैं, जिससे आपके गर्भ में जो बच्चा होता है वो सुंदर दिखता है, यानी कि वो बेहतर पोषण पाता है, जिसकी बदौलत वो सुंदर होता है। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।